हेलो दोस्तों, welcome to Studyuniverse, Madhyapradesh के number one channel for daily current affair के इस वीडियो में आपका स्वागत है। दोस्तों आज हम बात करेंगे मध्यप्रदेश वीकली करंट अफेयर यानी मध्यप्रदेश साप्ताहिक करंट अफेयर के बारे में, जिसमें हम चर्चा करेंगे 11 से 20 नवंबर 2020 के बीच जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हुए मध्यप्रदेश, वर्ल्ड और इंडिया जीके से, उसके बारे में। दोस्तों इस वीडियो को हिंदी और इंग्लिश दोनों भाषाओं में बनाया गया है। दोस्तों जो भी जितने भी आपकी प्रतियोगी परीक्षाएं या कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स हैं उनके लिए मोस्ट आईएमपी करंट अफेयर है। इसके अलावा मध्यप्रदेश के लिए तो दोस्तों सबसे इंपॉर्टेंट है। एक और आपको इन्फॉर्मेशन दे दूं कि इससे पहले भी पूरे साल 2020 का करंट अफेयर मैं एक एक वीडियो बना चुका हूं, आप उसे जाकर देखें। और इसके बाद आने वाले दिसंबर का भी और जो जनवरी है, इन दोनों का करंट अफेयर मैं आपको एमपी कांस्टेबल के लिए उपलब्ध करा दूंगा। दोस्तों वीडियो में टॉप 40 क्वेश्चन लिए गए हैं जो मोस्ट इंपोर्टेंट है आपके एग्जाम में, यहां से क्वेश्चन पूछा जा सकता है। तो चलते हैं दोस्तों बिना समय गवाए चलते क्वेश्चन नंबर फर्स्ट पर। रूपसी हवाई अड्डा विकसित किया गया है, ये कहां पर स्थित है? तो दोस्तों रूपसी हवाई अड्डा असम में स्थित है। आपको बता दें असम में इसे उनहत्तर करोड़ की लागत से दोबारा विकसित किया गया है। तीन सौ सैंतीस एकड़ में फैला ये रूपसी हवाई अड्डा असम में स्थित है। दोस्तों बात आई है असम की, तो चलिए आपको मैप में असम के बारे में बता देते हैं। दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है असम। असम सेवन स्टेट में हर राज्य को छूने वाली बाउंड्री है। अगर आपसे पूछा जाए तो दोस्तों आप देख पा रहे होंगे अरुणाचल प्रदेश से नागालैंड, मणिपुर, मिजोरम, त्रिपुरा और मेघालय, यह है सभी छह बाकी स्टेटों से छूती इसकी सीमा है। चलिए दोस्तों आप बात करते हैं इसकी स्थापना की, तो 26 जनवरी 1950 को इसकी स्थापना की गई थी। राजधानी दिसपुर है। यहाँ के जो गवर्नर हैं वह जगदीश मुखी हैं। मुख्यमंत्री सर्बानंद सोनोवाल हैं। अगर बात की जाए राज्यसभा सीटों की तो कुल सात और लोकसभा की कुल चौदह सीटें हैं असम में। तो आपको इतना असम के बारे में याद रखना है। Next question is M M Naravane को किस देश ने सेना की मानद उपाधि से सम्मानित किया है? तो दोस्तों नेपाल ने जो हमारे सेना के चीफ यानी एम एम नरवणे हैं उनको नेपाल के द्वारा सेना की मानद उपाधि से सम्मानित किया गया है। दोस्तों आपको बता दें सबसे पहले 1950 में इस मानद उपाधि से के एम करियप्पा को सम्मानित किया गया था। एक और इंपोर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है, 2019 जनवरी में नेपाल के सेना प्रमुख पूर्व चंद थापा को भारत की तरफ से मानद उपाधि से सम्मानित किया गया था और अब 2020 में हमारे चीफ एम एम नरवणे को नेपाल ने मानद उपाधि से सम्मानित किया है। दोस्तों बात आई है नेपाल की, तो आपको मैप में नेपाल के बारे में बता दें, ये देख पा रहे होंगे आप नेपाल की लोकेशन है जो हमारा पड़ोसी देश भी है। नेपाल का जो मोटो है वह है जन्मी जन्मभूमि स्वर्गदापी गरीयसी है। यहाँ की जो राजधानी वह काठमांडू है। अगर राष्ट्रपति या अध्यक्ष की बात की जाए तो विद्या देवी भंडारी हैं। अगर बात की जाए प्रधानमंत्री की तो खड़ग प्रसाद ओली नेपाल के प्रधानमंत्री हैं। दोस्तों आपको एक और इंफॉर्मेशन दे दूं कि इन्हें इन्हीं की पार्टी ने हाल ही में निकाल दिया है। और अगर बात की जाए नेपाल की मुद्रा की तो नेपाली रुपया यहाँ की मुद्रा है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत और किस देश के बीच सी ए आर ए टी नौसैनिक युद्ध अभ्यास शुरू हुआ है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है बांग्लादेश। भारत और बांग्लादेश के बीच सी ए आर ए टी इस नाम का नौसैनिक युद्ध अभ्यास हाल ही में शुरू हुआ है। आपको बता दें भारत और बांग्लादेश के बीच इसके अलावा संप्रीति भी आयोजित किया गया है और उसका नौवां संस्करण 2020 में आयोजित किया गया है। इसके अलावा और ये एक और युद्ध अभ्यास हो जाएगा सी ए आर ए टी। दोस्तों बात आई है बांग्लादेश की, तो आपको मैप में इसके बारे में बता दें। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है बांग्लादेश। बांग्लादेश का जो गान है वह अमार सोनार बांग्ला है। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट यहाँ पे आपको बता दूं कि हमारे जो रविंद्रनाथ टैगोर जी महान कवि थे, जिन्हें नोबेल पुरस्कार से सम्मानित भी किया गया है, उन्होंने बांग्लादेश का राष्ट्रगान लिखा है। और दोस्तों दुनिया में ये एकमात्र ऐसे कवि हैं जिन्होंने दो देशों के राष्ट्रगान लिखे हैं। बात करते हैं ऐसे देश कब बनाया गया था, तो 26 मार्च 1971 को बांग्लादेश को देश घोषित किया गया था। राजधानी यहाँ की ढाका है। अगर राष्ट्रपति की बात की जाए तो अब्दुल हामिद यहाँ के राष्ट्रपति हैं, प्रधानमंत्री शेख हसीना हैं और यहाँ की जो मुद्रा है वह बांग्लादेशी टका है या बी डी टी है। दोस्तों आपको एग्जाम में ये ऐसा शॉर्ट फॉर्म बना आ सकता है कि किस देश की मुद्रा बी डी टी कहलाती है, तो आपको याद रखना है बांग्लादेश की मुद्रा को बी डी टी भी कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, दिल्ली एनसीआर में प्रदूषण को रोकने समिति बनाई गई है, निम्न में से कौन इसके चेयरमैन है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है M M Kutty. M M Kutty Delhi NCR में प्रदूषण रोकने जो समिति बनाई गई है उसके हेड हैं। दोस्तों आपको एक और इंपोर्टेंट फैक्ट बता दूं कि ये पूर्व मुख्य सचिव रह चुके हैं और इनकी नियुक्ति तीन वर्ष के लिए की गई है। और ये जो दिल्ली एनसीआर के प्रदूषण रोकने समिति बनाई गई है उसमें कुल दस सदस्य हैं। तो आपको इतना इस समिति के बारे में याद रखना है। इसके हेड हैं M M Kutty. Next question, हाल ही में मध्य अमेरिका में आया चक्रवाती तूफान का नाम क्या है? तो दोस्तों इसका नाम एटा है और इसकी जो स्पीड है वह लगभग 240 किलोमीटर पर आवर रही है। दोस्तों आपको बता दें मध्य अमेरिका में मैक्सिको, होंडुरास आदि देश आते हैं, पनामा भी इसी के अंतर्गत आता है, ग्वाटेमाला देश भी इसी के अंतर्गत आता है। तो आपको याद रखना है मध्य अमेरिका उत्तरी अमेरिका और दक्षिणी अमेरिका के बीच में स्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, रोरोपैक्स फेरी कहाँ शुरू की गई है? तो दोस्तों यह रोरोपैक्स फेरी गुजरात में आयोजित, गुजरात में शुरू की गई है। अब ये क्या है आपको इसके बारे में पता नहीं होगा तो मैं बता दूं, रोरो एक पैक्स फेरी यानी ये एक, एक प्रकार से जहाज है जो गुजरात में चलाई गई है। अब ये गुजरात में कहाँ से और किसके बीच में चलाई गई है? तो सूरत के हजीरापुर शहर से भावनगर गुजरात के बीच ये चलाई गई है। आपको याद रखना है इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया है। दोस्तों इन दोनों शहरों की जो लोकेशन है वो मैं आपको एक बार मैप में दिखा देता हूं।
दोस्तों अगर आप गुजरात को देख पा रहे होंगे तो यहाँ पे कहीं पर ये जो भावनगर है घोघा, यहाँ पे, यहाँ से शुरू होके सूरत, यहाँ कहीं सूरत है, यहाँ तक के लिए रोरो पैक्स फेरी शुरू की गई है। अब ये समुद्र से समुद्र के बीच में शुरू की गई है। अगर बात की जाए इनकी सड़क के द्वारा यानी स्थल के द्वारा जो दूरी थी वह 370 किलोमीटर थी। अगर समुद्र की बात की जाए तो यह दूरी घटकर मात्र 80 किलोमीटर रह गई है। इस जो ये समुद्र फेरी पैक्स फेरी चलाई गई है उसके द्वारा 9000 लीटर की ईंधन का बचत होगा। तो ये भी एक इंपॉर्टेंट फैक्ट है, आपको याद रखना है। और सबसे मोस्ट इंपोर्टेंट ये है क्योंकि इसे इसका उद्घाटन प्रधानमंत्री मोदी जी ने किया है, तो ये एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है। दोस्तों चलिए बात करते हैं गुजरात की। तो मैप में आप देख ही चुके हैं ये गुजरात है। गुजरात की स्थापना 1 मई 1960 में की गई थी। राजधानी गांधीनगर है। गवर्नर आचार्य देवव्रत हैं। यहाँ के जो मुख्यमंत्री हैं वह विजय रूपाणी है। राज्यसभा की 11 है और लोकसभा की कुल 29 सीटें हैं गुजरात में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मलयालम सिनेमा में आजीवन योगदान देने के लिए किसे जेसी डैनियल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है हरिहरन। हरिहरन को मलयालम सिनेमा के आजीवन योगदान देने के लिए जेसी डैनियल पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दोस्तों आपको बता दूं हरिहरन एक फिल्मकार हैं। चलिए बात करते हैं इस देसी जेसी डैनियल पुरस्कार की। इसकी शुरुआत उन्नीस सौ बानवे में की गई थी। यह केरल सरकार के द्वारा दिया जाने वाला साहित्य का सबसे बड़ा अवार्ड है। टोटल अब तक कुल 27 अवार्ड दिए जा चुके हैं जेसी डैनियल पुरस्कार के। और अगर बात की जाए फर्स्ट अवार्ड की तो टी ई वासुदेवन, ये जो टी ई वासुदेवन है इन्हें जेसी डैनियल का पहला पुरस्कार मिला था और 2020 में यह अवार्ड हमारे हरिहरन जी को मिला है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, एससीओ काउंसिल ऑफ स्टेट की 20वीं शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता किसने की है? तो दोस्तों इसकी अध्यक्षता व्लादिमीर पुतिन ने की है। जैसा कि आप जानते हैं ये रूस के राष्ट्रपति हैं। इन्होंने एससीओ काउंसिल की ऑफ स्टेट की 20वीं शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता हाल ही में की है। दोस्तों अब बात आई है एससीओ की, तो आपको इसके बारे में जानना मोस्ट इंपोर्टेंट है। यहां से आपके एग्जाम में क्वेश्चन बन सकता है। चलिए दोस्तों आपको बता दूं ये एससीओ का फुल फॉर्म शंघाई कॉर्पोरेशन आयोग है। इसकी स्थापना 2001 में की गई थी। हेडक्वार्टर बीजिंग में है। अगर मेंबर कंट्री की बात की जाए तो कुल 18 मेंबर और ऑब्जर्वर कंट्री हैं और इसके जो डीजी हैं वह व्लादिमीर नोरोव हैं। आपको इतना इसके बारे में याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, इसरो द्वारा भेजी गई 2020 में पहली सैटेलाइट का नाम क्या है? तो दोस्तों इस सैटेलाइट का नाम आईओएस वन है। 2020 में जो इसरो के द्वारा भेजी गई पहली और आखिरी सैटेलाइट थी उसका नाम आई ओ एस जीरो वन है। दोस्तों यह एक राजा राडार इमेजिंग सैटेलाइट है।
इसके अलावा जो इसरो ने नौ और देशों की सैटेलाइट भेजी हैं। दोस्तों, यह P S L V C forty nine rocket के द्वारा लॉन्च की गई है श्रीहरिकोटा सतीश धवन सेंटर से। अगर बात की जाए भारत या इसरो अब तक कितनी विदेशी सैटेलाइट भेज चुका है, तो कुल 328 सैटेलाइट इसरो अब तक जो विदेशी सैटेलाइट है उन्हें भेज चुका है। दोस्तों, कुछ और इंपोर्टेंट फैक्ट के बारे में अगर बात की जाए तो इसे हम R I sat two B R two के नाम से भी जानते हैं। ये जो सैटेलाइट आई ओ एस वन है इसे हम R I sat two B R two के नाम से जानते हैं। 60 किलो कुल इसका वजन है और यह सीमाओं पर नजर रखेगी। तो ये एक इंपोर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नए मुख्य सूचना आयुक्त हाल ही में किसे बनाया गया है? तो यशवर्धन सिन्हा को हाल ही में नए मुख्य सूचना आयुक्त के तौर पर नियुक्त किया गया है। दोस्तों, इन्हें जो शपथ है वह रामनाथ कोविंद जो हमारे राष्ट्रपति हैं उनके द्वारा दिलाई गई है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट बन जाता है, आपसे एग्जाम में पूछा जाएगा कि जो सूचना आयुक्त होते हैं उन्हें कौन शपथ दिलाता है, तो हमारे जो राष्ट्रपति हैं उन्हें शपथ दिलाते हैं। आरबीआई के अनुसार मध्यप्रदेश में दस हजार पुरुषों पर कितने डॉक्टर हैं? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है चार। मध्यप्रदेश में दस हजार पुरुषों पर कुल चार डॉक्टर हैं। ये रिपोर्ट आरबीआई के द्वारा जारी की गई है। आपको बता दें डब्ल्यू एच ओ की गाइडलाइन के अनुसार प्रति एक हजार व्यक्तियों पर एक डॉक्टर होना चाहिए, लेकिन अगर बात की जाए मध्यप्रदेश की तो पच्चीस सौ लोगों पर एक डॉक्टर है। अगर बात की जाए मध्यप्रदेश के अलावा भारत की तो भारत देश में चौदह सौ पैंतालीस लोगों पर एक डॉक्टर है। दोस्तों आपको बता दें एमपी का जो स्वास्थ्य सेवा पर खर्च है वह वन पॉइंट थ्री प्रतिशत है। कोरोना का देखते हुए दोस्तों इसको तो कम से कम मध्यप्रदेश सरकार को बढ़ा देना चाहिए। एक दशमलव तीन प्रतिशत है, ये बहुत ही कम जो स्वास्थ्य बजट है उसके अंतर्गत रखा गया है। कैंसर जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? तो दोस्तों प्रतिवर्ष सात नवंबर को कैंसर जागरूकता दिवस मनाया जाता है। जैसा कि आपको पता है दो हज़ार चौदह से इस दिवस की शुरुआत की गई थी और हमारे जो स्वास्थ्य मंत्री डॉक्टर हर्षवर्धन हैं उनके द्वारा सात नवंबर को दो हज़ार चौदह से कैंसर जागरूकता दिवस की शुरुआत की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में मोदी जी के द्वारा छह सौ पंचानवे करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो दोस्तों इस प्रोजेक्ट का उद्घाटन वाराणसी में किया गया है। आपको पता होगा मोदी जी की जो सीट है, जो लोकसभा सीट है वह वाराणसी है और यहाँ पर छह सौ पंचानवे करोड़ रुपए के प्रोजेक्ट का उद्घाटन किया गया है, जिसमें छत्तीस project BHU centre, Ayurveda college और वैदिक विज्ञान केंद्र भी यहाँ पर स्थापित किए जाएंगे। तो ये एक इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बन जाता है, आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में द्वितीय विश्व युद्ध की कौन सी सालगिरह मनाई गई है? तो दोस्तों द्वितीय विश्व युद्ध की पचहत्तरवीं सालगिरह मनाई गई है। आपको पता है उन्नीस सौ उनतालीस से 1945 के बीच करीब छह साल तक वर्ल्ड वॉर टू यानी द्वितीय विश्व युद्ध चला था, जिसमें लगभग सात दशमलव पाँच करोड़ लोग मारे गए थे। दोस्तों आपको पता होगा यूएसए द्वारा पहली बार परमाणु बम का प्रयोग किया गया था। हिरोशिमा में लिटिल बॉय नामक परमाणु बम और नागासाकी में फैटमैन नामक परमाणु बम का उपयोग यूएसए के द्वारा किया गया था, जिन्हें यूएसए ने जापान के लिए यूज किया था। तो आपको ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, पूछा जा सकता है। द्वितीय विश्व युद्ध की 2020 में जो सालगिरह थी वह पचहत्तरवीं थी। नेक्स्ट क्वेश्चन, कर्नाटक सरकार के द्वारा किस क्रिकेट प्लेयर को एकलव्य पुरस्कार से प्रदान किया गया है? तो ये है के एल राहुल। के एल राहुल जो क्रिकेट के प्लेयर हैं, उन्हें कर्नाटक सरकार के द्वारा इस एकलव्य पुरस्कार से सम्मानित किया गया है। दोस्तों बात आई है कर्नाटक की, तो आपको मैप में कर्नाटक के बारे में बता दें। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है कर्नाटक। कर्नाटक की स्थापना एक नवंबर उन्नीस सौ छप्पन में की गई थी। दोस्तों इसकी जो राजधानी वह बेंगलुरु है। जो राज्यपाल है वह वजुभाई वाला हैं। अगर बात की जाए मुख्यमंत्री की तो बी एस येदियुरप्पा जो भाजपा से हैं, यहाँ के मुख्यमंत्री हैं। लोकसभा की 28 और राज्यसभा की 12 सीटें हैं कर्नाटक में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हॉकी इंडिया का नया अध्यक्ष हाल ही में किसे चुना गया है? तो दोस्तों हॉकी इंडिया का नया अध्यक्ष ज्ञानेंद्र निगोमबाम को चुना गया है। जैसा कि आप जानते हैं दोस्तों, जो मनु साहनी है वह आईसीसी के सीईओ हैं, सौरभ गांगुली बीसीसीआई के हेड हैं। और बात की जाए अगर ग्रेग बार्कले, दोस्तों ये हाल ही में आईसीसी के चेयरमैन बने हैं। तो इन चारों के बारे में आपको याद रखना है। बात आई है हॉकी इंडिया की, तो आपको हॉकी इंडिया के बारे में कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट बता दें। भारतीय हॉकी की स्थापना 20 मई 2009 में की गई थी। इसका हेडक्वार्टर नई दिल्ली में है और इसके अध्यक्ष मैंने बताया ज्ञानेंद्र निगोमबाम बने हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, M M one A one championship के विजेता कौन है? तो दोस्तों इस चैंपियनशिप के विजेता हैं रितु फोगाट। आपको इनका नाम याद रखना है और ये एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। एम एम ए वन चैंपियनशिप के विजेता हैं रितु फोगाट। दुनिया की पहली हॉस्पिटल ट्रेन किस देश में चलाई गई है? तो दुनिया की पहली हॉस्पिटल ट्रेन भारत में चलाई गई है। ये एक मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों। इस ट्रेन का नाम लाइफलाइन एक्सप्रेस है, तो ये आपको याद रखना है। कोविड नाइन्टीन के दौरान चलाई गई ये पहली, मतलब दुनिया की पहली हॉस्पिटल ट्रेन है, तो आपको इसके बारे में याद रखना है। Next question, best of India short film festival 2020 में चुनी गई फिल्म कौन सी है? तो इसका सही ऑप्शन है Natkhat. Natkhat best of India short film festival 2020 में चुनी गई फिल्म है। इसमें विद्या बालन ने किरदार निभाया है। आपको बता दें यह पुरस्कार जीतकर यह फिल्म 2021 में भारत की तरफ से ऑस्कर योग्यता के लिए पात्र की गई है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है। इस फिल्म का नाम है नटखट।
नेक्स्ट क्वेश्चन, किस मंत्रालय का नया नाम जहाजरानी और पोर्ट, इसके अलावा जलमार्ग मंत्रालय किया गया है? यानी जहाजरानी, पोर्ट और जलमार्ग मंत्रालय किया गया है। तो ये है शिपिंग मंत्रालय। शिपिंग मंत्रालय का नया नाम जहाजरानी, पोर्ट और जलमार्ग मंत्रालय किया गया है। आपको बता दें इसके जो मंत्री हैं वह नितिन गडकरी हैं। नितिन गडकरी सड़क और परिवहन मंत्रालय के भी मंत्री हैं। दोस्तों एक और नाम चेंज हुआ है जिसका नाम मानव संसाधन विकास मंत्रालय है। इसका नाम हाल ही में बदलकर शिक्षा मंत्रालय किया गया है और इसका जो मंत्री बनाया गया है वह रमेश पोखरियाल निशंक को शिक्षा मंत्री नया बनाया गया है। तो ये एक इंपॉर्टेंट फैक्ट आपको याद रखना है। यहाँ से आपके एग्जाम में क्वेश्चन पूछे जाने की संभावना है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको इसको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, मिस यूनिवर्स ऑस्ट्रेलिया 2020 किसे चुना गया है? तो दोस्तों मारिया थाटिल को, मारिया थाटिल को मिस यूनिवर्स ऑस्ट्रेलिया 2020 से सम्मानित किया गया है। आइए बात करते हैं जोजीबिना तुंजी की। दोस्तों यहाँ पर तुंजी है। जोजीबिना तुंजी को 2020 में मिस यूनिवर्स चुना गया था। और अगर बात की जाए टोनी एन सह की, तो दोस्तों इन्हें टोनी एन सह को मिस वर्ल्ड 2019 बनाया गया था। ये जमैका की रहने वाली हैं और जो जोजीबिना तुंजी हैं दोस्तों ये साउथ अफ्रीका की रहने वाली हैं। हिंदी में थोड़ा सा गड़बड़ हो गया है, आप इंग्लिश में इनके नाम देख सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2019 के तहत सर्वश्रेष्ठ राज्य का दर्जा किसे दिया गया है? तो दोस्तों यह रिपोर्ट 2020 में आई है और जो 2019 की रिपोर्ट है इसमें पहला जो दर्जा दिया गया है वह तमिलनाडु को दिया गया है। दोस्तों आपको याद रखना है तमिलनाडु को राष्ट्रीय जल पुरस्कार 2019 से सम्मानित किया गया है। अगर बात की जाए जल संरक्षण में शीर्ष जिला कौन सा था, तो दोस्तों जो कड़प्पा जिला है, आंध्र प्रदेश का कड़प्पा जिला जल संरक्षण में पहले स्थान पर पाया गया है। मछुआरों के जीवन सुधार के लिए परिवर्तन योजना किस राज्य में शुरू की गई है? तो यह योजना केरल के द्वारा शुरू की गई है। मछुआरों के जीवन सुधार को लेकर परिवर्तन योजना शुरू की गई है। दोस्तों बात आई है केरल की, तो चलिए मैप में केरल के बारे में आपको बता दूं। मैप में आप देख पा रहे होंगे ये है केरल। केरल की लोकेशन आप देख पा रहे होंगे। स्थापना की गई थी 1 नवंबर 1956 को। राजधानी तिरुवनंतपुरम है। गवर्नर आरिफ मोहम्मद खान है। मुख्यमंत्री पिनराई विजयन है। राज्यसभा की 9 और लोकसभा की कुल 20 सीटें हैं केरल में। विश्व विज्ञान दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 10 नवंबर को विश्व विज्ञान दिवस सेलिब्रेट किया जाता है। 2001 में इस दिवस को यूनेस्को द्वारा घोषित किया गया था और 2002 से विश्व विज्ञान दिवस की प्रतिवर्ष मनाया जाने लगा।
नेक्स्ट क्वेश्चन 2020 में आईपीएल का कौन सा संस्करण का आयोजन किया गया है? तो दोस्तों तेरहवें संस्करण का आयोजन 2020 में आईपीएल का किया गया था। दोस्तों बात आई है आईपीएल की, तो चलिए 2020 के आईपीएल के जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हैं उनको एक बार रिवाइज कर लेते हैं। तो आपको पता है जैसे कि, कि 2020 का जो आईपीएल विजेता है वह मुंबई इंडियंस रहा है। इसके साथ जो फाइनल में टीम खेली थी वह दिल्ली कैपिटल्स है। बात करें अगर मुंबई इंडियंस की, तो दोस्तों यह पांचवी बार विनर रहा है आईपीएल का। इससे पहले 2013 में, 2015, 2017, 2019 और अब 2020 का संस्करण आईपीएल का मुंबई इंडियंस ने जीता है। एक इंपॉर्टेंट फैक्ट ये आपको यह याद रखना है कि मुंबई इंडियंस पांच बार ये आईपीएल जीतने वाली एकमात्र टीम है। चलिए कुछ और इंपॉर्टेंट फैक्ट के बारे में बात करते हैं जो आपके एग्जाम के लिए मोस्ट इंपोर्टेंट है। ऑरेंज कैप दिया गया है केएल राहुल को 670 रन के लिए। पर्पल कैप कगिसो रबाडा को दिया गया है, 30 विकेट इन्होंने लिए थे। Most valuable player Jofra Archer को चुना गया है। इमर्जिंग प्लेयर के लिए देवदत्त पडिक्कल को चुना गया है। फेयर प्ले अवार्ड जो टीम ने जीता है वह मुंबई इंडियंस है। फाइनल मैच में जो प्लेयर ऑफ द मैच बने थे वह ट्रेंट बोल्ट बने थे। मोस्ट सिक्सेस 2020 के आईपीएल में ईशान किशन ने लगाए हैं। और दोस्तों मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन पूछा जा सकता है ये कि पहला मैच किन दो टीमों के बीच खेला गया था 2020 के आईपीएल का, तो Mumbai Indians versus Chennai Super Kings का 2020 का पहला मैच खेला गया था। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट फैक्ट हुई आईपीएल के बारे में, आपको याद रखना है। एग्जाम में आपके यहां से एक क्वेश्चन जरूर बनता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर अवार्ड 2020 किसे दिया गया है? तो हमारे सुनील शेट्टी जो एक एक्टर हैं उन्हें यह भारत रत्न डॉक्टर भीमराव अंबेडकर 2020 का अवार्ड दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राष्ट्रीय शिक्षा दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक 11 नवंबर को राष्ट्रीय शिक्षा दिवस मनाया जाता है। दोस्तों ये शिक्षा दिवस किसके उपलक्ष्य में मनाया जाता है? तो हमारे पहले शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आजाद जी की जयंती पर यह दिवस मनाया जाता है। इस दिवस की शुरुआत 2008 से की गई है। प्रत्येक 11 नवंबर को नेशनल एजुकेशन डे सेलिब्रेट किया जाता है। Next question, your best day is today book के लेखक कौन है? तो दोस्तों इस बुक के लेखक अनुपम खेर हैं। आपको इनका नाम याद रखना है। अनुपम खेर ने your best day is today यह बुक लिखी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, पाक क्रिकेट बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष किसे चुना गया है? तो दोस्तों ये है आलिया जफर। आलिया जफर को पाक क्रिकेट बोर्ड की पहली महिला अध्यक्ष चुना गया है।
स्वामी विवेकानंद की प्रतिमा का अनावरण किसके द्वारा किया गया है? तो प्रधानमंत्री मोदी जी के द्वारा स्वामी विवेकानंद की प्रतिमा का अनावरण हाल ही में किया गया है। दोस्तों आपको बता दें इस अनावरण को जेएनयू दिल्ली में किया गया है। चलिए कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट की बात करें स्वामी विवेकानंद के बारे में। इस, इनका जन्म 12 जनवरी अठारह में हुआ था। दोस्तों इनका जो पुराना नाम है इन्हें नरेंद्र नाथ दत्त के नाम से जाना जाता था। बाद में इनका नाम स्वामी विवेकानंद पड़ा। दोस्तों 12 जनवरी को युवा दिवस भारत में सेलिब्रेट किया जाता है स्वामी विवेकानंद की जन्म जयंती पर। इनकी मृत्यु 4 जुलाई 1902 में हुई थी। इन्होंने रामकृष्ण मिशन और मठ दोनों की स्थापना की थी और इनके जो गुरु हैं वह रामकृष्ण परमहंस थे। तो ये कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट हुए स्वामी विवेकानंद के बारे में। नेक्स्ट क्वेश्चन 2020 में भारत के सबसे बड़े दानदाताओं में पहले स्थान पर कौन है? तो अजीम प्रेम जी पहले स्थान पर हैं जो 2020 में भारत में सबसे बड़े दानदाता बने हैं। आपको बता दें इन्होंने 7,904 करोड़ रुपए दान किए हैं। वहीं अगर बात की जाए सेकंड स्थान पर तो शिव नाडार सेकंड स्थान पर हैं और मुकेश अंबानी थर्ड स्थान पर हैं। शिव नाडार जो एचसीएल के हेड हैं इन्होंने सात सौ पंचानवे करोड़ रुपए दान किए हैं। और बात की जाए अगर मुकेश अंबानी की तो 426 करोड़ रुपए इन्होंने दान किए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, मध्यप्रदेश में कहाँ विज्ञान को बढ़ावा देने प्रतिस्पर्धा का आयोजन किया गया था? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है दतिया। दतिया में विज्ञान को बढ़ावा देने प्रतिस्पर्धा का आयोजन किया गया था। विद्यार्थी विज्ञान पर फिल्म बना सकते हैं या जो बनाने जा रहे हैं वह अपने फिल्म पाँच मिनट की बनाकर साइट पर भेज सकते हैं। दोस्तों यह आयोजन department of science and technology के द्वारा किया गया था। अब बात आई है दतिया की, तो चलिए कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट और मैप में इसकी लोकेशन के बारे में चर्चा करते हैं। दोस्तों मैप में आप देख पा रहे होंगे ये लोकेशन है दतिया की, आपको दिख रहा होगा इसकी जो सीमा है वह उत्तर प्रदेश से लगती है। चलिए अब कुछ इंपोर्टेंट फैक्ट की बात करते हैं। तो सबसे पहले राज्य में जो प्रथम नगर पालिका बनाई गई थी वह दतिया में ही बनाई गई थी। दतिया का प्राचीन नाम दिलीप नगर है। दतिया क्षेत्रफल की दृष्टि से मध्यप्रदेश का सेकंड सबसे छोटा जिला है। अगर बात की जाए पहले जिले की तो निवाड़ी अब पहला जिला है। दतिया पीताम्बरा देवी के शहर के नाम से भी मशहूर है। दतिया को लघु वृंदावन भी कहा जाता है। माता टीला बांध, राजघाट परियोजना, रानी लक्ष्मीबाई सागर परियोजना ये दतिया और उत्तर प्रदेश की सीमा पर ही स्थित है। बात की जाए सूर्य मंदिर बालाजी उन्नाव में है। रतनगढ़ घने जंगलों में माता का मंदिर है। सोनागिरी जैन तीर्थ स्थल दतिया में ही स्थित है। दोस्तों गुर्जरा का अशोक का प्रसिद्ध शिलालेख है जो ब्राह्मी लिपि में लिखा गया है। भांडेर राज्य का प्रथम गैस आधारित विद्युत गृह है। दोस्तों इतने इंपोर्टेंट फैक्ट आपको दतिया के बारे में याद रखने हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, मध्यप्रदेश में बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का ब्रांड एम्बेसडर किसे चुना गया है? तो दोस्तों इसका ब्रांड एम्बेसडर अंशिका गुप्ता को चुना गया है। आपको बता दें ये मध्यप्रदेश के इंदौर की रहने वाली हैं और इन्हें बेटी बचाओ बेटी पढ़ाओ योजना का ब्रांड एम्बेसडर बनाया गया है। आपको बता दें खेलो इंडिया यूथ गेम्स में 10 मीटर एयर राइफल में इन्होंने सिल्वर मेडल जीता है। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में घोषित बयालीसवीं रामसर साइट कौन सी है? तो दोस्तों इसका सही ऑप्शन है सूरसागर झील। सूरसागर झील भारत में घोषित रामसर साइटों में बयालीसवें स्थान पर है। दोस्तों कुल बयालीस साइटें रामसर की भारत में बनाई गई हैं, जिनमें सूरसागर हाल ही में ऐड की गई है। अब ये सूरसागर झील कहाँ है आपको बता दें, यह सूरसागर जो झील है आगरा में स्थित है और इसे कीथम के नाम से जाना जाता है। इंपॉर्टेंट फैक्ट ये भी है कि ये रामसर साइट में शामिल होने वाली भारत की तो बयालीसवीं साइट है, लेकिन उत्तर प्रदेश की आठवीं साइट है। सबसे ज्यादा साइटें उत्तर प्रदेश से ही ऐड की गई हैं रामसर साइट में। चलिए रामसर साइट होती क्या है, सबसे पहले आपको इसके बारे में बता दें। दोस्तों उन्नीस सौ बहत्तर में ईरान के रामसर में अंतर्राष्ट्रीय आयोजन किया गया, जिसमें दुनिया भर के वेटलैंड क्षेत्र की भूमि की एक सूची बनाई गई, जिसमें भारत की कुल बयालीस साइटों को हाल ही में जोड़ा गया है। दोस्तों ये वेटलैंड का मतलब होता है दलदली भूमि। ये भूमि बहुत उपयोगी होती है जानवरों के लिए, पर्यावरण के लिए और कार्बन एमिशन के लिए भी बहुत इंपॉर्टेंट होती है। तो ये साइटें जो जोड़ी गई हैं उसमें सूरसागर को बयालीसवीं साइट के तौर पर जोड़ा गया है। अगर आपसे एक और इंपॉर्टेंट फैक्ट बन सकता है, इकतालीसवीं साइट कौन थी? तो ये जो लोनार झील है महाराष्ट्र में स्थित है, यह इकतालीसवीं रामसर साइट थी भारत में। नेक्स्ट क्वेश्चन, 2020 में कितने विक्रम अवार्ड प्राप्त खिलाड़ियों को उत्कृष्ट खिलाड़ी घोषित किया गया है? तो दोस्तों कुल 10 खिलाड़ियों को जिन्होंने विक्रम अवार्ड प्राप्त किया है, इन्हें उत्कृष्ट खिलाड़ी भी घोषित किया गया है। उत्कृष्ट खिलाड़ी घोषित होने पर शासकीय सेवाओं के लिए इन्हें पात्र किया जाएगा। दोस्तों कुछ नाम आपको बता रहा हूं, वो आपको याद रखना है। चिंकी यादव ये शूटर है, ये शूटिंग करती है, मध्यप्रदेश की खिलाड़ी है। चंद्रकांत हरडे दोस्तों ये थ्रो बॉल फेंकने वाले हैं। मुस्कान किरार ये तीरंदाज प्लेयर हैं। जानकी बाई ये जूडो से संबंधित हैं और ये दिव्यांग खिलाड़ी हैं। तो ये कुछ नाम आपको याद रखना है। 2020 में इन्हें विक्रम अवार्ड दिया गया था। जनजाति गौरव दिवस कब मनाया गया है? तो दोस्तों यह जो गौरव दिवस है 15 नवंबर को मनाया जाता है। दोस्तों इंपोर्टेंट फैक्ट ये है कि जनजाति गौरव दिवस मध्यप्रदेश में ही सेलिब्रेट किया जाता है। इसकी शुरुआत मध्यप्रदेश से ही की गई है। लोकनायक बिरसा मुंडा की जयंती पर मध्यप्रदेश में जनजाति गौरव दिवस मनाया जाता है। ये मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आप इसको टिक कर लीजिए। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपके एग्जाम में ये क्वेश्चन पूछा जा सकता है।
नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में बिहार के निम्न में से कौन से मुख्यमंत्री बने हैं? तो दोस्तों आपको बता दूं नीतीश कुमार बिहार के नए मुख्यमंत्री बने हैं। आपको एक और इंपोर्टेंट फैक्ट याद रखना है दोस्तों, नीतीश कुमार सातवीं बार सीएम पद की शपथ लेंगे बिहार के मुख्यमंत्री के तौर पर। यहाँ पर दो उप मुख्यमंत्री भी बनाए गए हैं, जिसमें पहले तो हैं तारकिशोर प्रसाद और रेणु देवी, इन दोनों जन को उप मुख्यमंत्री बनाया गया है। इसके अलावा अगर बात की जाए ये नंद किशोर यादव आपको ऑप्शन में दिख रहे होंगे, ये कौन है? तो यहाँ के ये विधानसभा अध्यक्ष के तौर पर चुने गए हैं। तो ये चार क्वेश्चन मैंने आपको एक ही स्लाइड में बता दिए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, हाल ही में सौमित्र चटर्जी का निधन हुआ, ये कौन थे? तो दोस्तों ये एक बहुत प्रसिद्ध अभिनेता थे, बंगाली अभिनेता थे जिनका हाल ही में निधन हुआ है। इनका नाम सौमित्र चटर्जी है। मोस्ट इंपोर्टेंट क्वेश्चन है, आपको याद रखना है। पचासी वर्ष की उम्र में इनका निधन हुआ है। तीन सौ से ज्यादा फिल्में कर चुकी हैं, दो बार पद्मश्री से सम्मानित किए जा चुके, एक बार राष्ट्रीय पुरस्कार भी इन्हें दिया जा चुका है। दादा साहब फाल्के अवार्ड से भी सम्मानित किए जा चुके हैं। इनका नाम है सौमित्र चटर्जी। विश्व मधुमेह दिवस कब मनाया जाता है? तो प्रत्येक वर्ष चौदह नवंबर को विश्व मधुमेह दिवस यानी वर्ल्ड डायबिटीज डे सेलिब्रेट किया जाता है। आपको बता दें इस बार इसकी theme the nurse and diabetes रही है। उन्नीस सौ इक्यानवे से डब्ल्यू एच ओ के द्वारा विश्व मधुमेह दिवस यानी डायबिटीज डे की शुरुआत की गई है। तो दोस्तों ये था हमारा आज का वीडियो जिसमें हमने बात की ग्यारह से बीस नवंबर दो हज़ार बीस के बीच जितने भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हुए उनके बारे में। अगर वीडियो आपको लाइक आता है तो इसे लाइक कीजिए, वीडियो को शेयर कीजिए और हमारे चैनल Studyuniverse को subscribe कीजिए। दोस्तों अगर आप हमसे कहीं भी जुड़ना चाहते हैं तो ये लिंक है या ये आईडी है, आप इस पर हमें मैसेज कर सकते हैं। इसके अलावा डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया है हमारे टेलीग्राम चैनल का, उस पर भी आप जुड़िए। हमें इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं आप। और इसके अलावा अगर आपको पीडीएफ चाहिए है तो टेलीग्राम पर जरूर जुड़ें। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही। नमस्कार, हैव अ नाइस डे।